अस्सलाम वालेकुम, मैं चांद वेलकम करता हूं Electrical Functions यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे indoor यूनिट की पीसीबी अगर इसमें सर्किट ब्रेक हो तो आप कैसे फाइंड कर सकते हैं। यहाँ पर ये indoor की पीसीबी मौजूद है, हम इसको ऑन कर रहे हैं लेकिन ये ऑन नहीं हो रही, मतलब इसमें से कोई सर्किट ब्रेक है, कोई चीज़ इसमें डेड है। हमने कैसे फाइंड किया और इसमें क्या चीज़ हमें जो है फॉल्ट मिला वो आपके साथ शेयर करेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर इसमें फॉल्ट जो निकला है ये है इंडक्टर। इंडक्टर जो है आप देख सकते हैं एक साइड से क्रैक है और एक साइड पे दोनों पिन इसकी मौजूद हैं। इसकी टोटल चार पिन्स होती हैं, जिसमें एक पिन से न्यूट्रल आएगी, दूसरी पिन से निकल जाएगी और फिर दो पिनें बची, उसमें से एक पिन से फेस आएगा, वो आगे क्रॉस हो जाएगा। करंट में जो नॉइस वगैरह होती है तो वो इसको ये प्रॉपर बेहतरीन सही करके मतलब आगे ट्रांसफ़र करता है। यहाँ पर फेस आएगा आगे क्रॉस होगा, यहाँ पर न्यूट्रल आएगा आगे क्रॉस हो जाएगा। अब यहाँ पर जो है फेस आगे आया क्रॉस हो रहा, न्यूट्रल आया क्रॉस हो रहा। जब हमने इसको चेक किया ऑन करके, यहाँ पर आगे जो है फेस हमें एक साइड मिल रही है लेकिन एक साइड डेड है, मतलब कह लें कि न्यूट्रल नहीं मिल रहा या फेस नहीं मिल रहा, क्योंकि इसकी एक साइड बिल्कुल सही है और एक साइड आप देख सकते हैं क्रैक है। इसकी वाइंडिंग भी जल जाती है और ये वाइंडिंग अगर मतलब डिस्कनेक्ट हो जाए तब भी ये सेम फॉल्ट देता है। तो हमने इसको जब कंटिन्यू से चेक किया नीचे से पीसीबी में से ही ऑन किए बगैर ही, मतलब न्यूट्रल जहाँ से आ रहा है कंटिन्यू जब चेक किया तो आगे कंटिन्यू आना चाहिए दोनों पॉइंट्स में, एक में तो आ रहा था लेकिन दूसरी साइड वाली देखें तो वहाँ पर नहीं आ रहा था। तो वहाँ से हमें क्लियर हो गया कि इसमें से एक लाइन ब्रेक है जिसकी वजह से सर्किट बिल्कुल भी ऑन नहीं हो रहा। तो हमने इसको ईज़िली निकाला और जो है न्यू इसमें कनेक्ट कर दिया, हमारा पीसीबी प्रॉपरली ऑन हो गया। तो आप जब भी सर्किट ब्रेक हो फ्यूज़ चेक करें, ये चेक करें, इंडक्टर जो मैंने आपको बताया ये चेक करें, इनमें फॉल्ट आपको मिल ही जाएगा। तो मोस्टली यही फॉल्ट्स होते हैं। वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।